नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु महाराज जी। महाराज जी, हमारे जीवन में दुआ और बद्दुआ का क्या असर होता है? क्या किसी के अपने लिए अच्छा सोचने या बुरा सोचने से कर्म उदय बदल सकते हैं?
देखिए, दुआ और बद्दुआ आपने कर्मोदय से संबद्ध करके बात की। अगर हम कहें तो जब आशीर्वाद का प्रताप मानो तो बद्दुआ का भी मानना पड़ेगा। पर दूसरे दृष्टि से देखें तो मैं कहूँगा ना दुआ का असर है ना बद्दुआ का। आशीर्वाद का भी असर तब पड़ता है जब तुम उसे ग्रहण करते हो, तो बद्दुआ भी तब तुम्हें लगती है जब तुम उससे प्रभावित होते हो। समझ गए? मैं कितना भी आशीर्वाद दूं, कोई कितना भी बड़ा साधक हो, कितना भी बड़ा आशीर्वाद दे, जब तक तुम अंदर से उसे स्वीकार न करो तो आशीर्वाद लगेगा क्या? हाँ? इसी तरह इसे पलट दो, कोई कितनी भी बद्दुआ दे, तुम उस पर ध्यान ही नहीं दो तो तुम्हें लगेगा कैसे? अब इसका विज्ञान बताता हूं। पहले आशीर्वाद का बता दूं, फिर बद्दुआ का बता देता हूं। इसका विज्ञान क्या है? आशीर्वाद क्या है? कल्याणवाचक बात है ना, कल्याणवाचक वचन, जिससे कोई भी व्यक्ति हो उसके जीवन में जीवन का पथ प्रशस्त हो। आपने हमें नमन किया, हमने आपको आशीर्वाद दिया। अब इस आशीर्वाद से हमारी वेव्ज आपके पास गई, लेकिन इस वेव्ज के साथ आपके अंदर एक सकारात्मकता आई कि मुझे इस कार्य के लिए गुरु ने आशीर्वाद दे दिया। इससे आपका आत्मविश्वास भी बढ़ा और आपकी अंतःस्रावी ग्रंथियों में बदलाव आ गया, और उस बदलाव से आपके अंदर के रसायन बदल गए। रसायन बदल गए तो आपके कर्मों की केमिस्ट्री चेंज हो गई। तो जो नहीं होना था वो काम हो गया। तो बदला तो आपका कर्म न, निमित्त क्या बना? आशीर्वाद। पर कब? जब सामने वाले ने ग्रहण किया तब। इसी तरह किसी ने कुछ हमारे विरुद्ध टिप्पणी की, कुछ ऐसी खबर आई, वो हमारे लिए बद्दुआ कर रहा है, मंत्र कर रहा है, तंत्र कर रहा है, काला जादू कर रहा है, बंगाली विद्या कर रहा है, आपने पकड़ लिया, अरे हमारे ऊपर तो कुछ कर दिया, हमारे ऊपर तो कुछ कर दिया, हमारे ऊपर तो कुछ कर दिया। ये नकारात्मकता का भूत आपके दिमाग में बैठ गया। इससे आपके अंतःस्रावी ग्रंथियों से नकारात्मक स्राव प्रकट हुआ, नेगेटिव सिक्रेशन हुआ, उससे आपकी केमिस्ट्री फिर चेंज हो गई, तो कर्म उल्टे हो गए। तो दोनों चीज़ें हैं, इसमें कोई बात नहीं है। इसलिए मैं कहूँगा दुआ हो या बद्दुआ, जब तक स्वीकार नहीं करो उसका कोई असर नहीं पड़ता।